हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं अधिक पके हुए केलों से एक बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपी बना रही हूँ, जो कि हम व्रत के, व्रत या उपवास के दौरान भी हम खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान है और बहुत ही कम सामान इसमें लगता है। घर में आपके वो सामान मौजूद ही होता है जो इसमें लगेगा। तो मैंने इसको अच्छे से इसको छील के मैंने काट लिया है। काटने के बाद एक पैन में हम एक टेबल स्पून घी डाल देंगे और घी डालने के बाद घी जब गर्म हो जाए उसमें हम डालेंगे अपने जो कट किए हुए मैंने केले लिए थे वो मैंने इसमें डाल दिए और इसको मैं अच्छे से फैला लूँगी। इसको फैलाने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी चौलाई के भुने हुए बीज। चौलाई को मैंने अच्छे से पफ किया था, घर पर ही मैंने इसको पफ किया किया था। इसको एमरेंथ या इसको राजगीरा भी कहा जाता है। पफ करने के बाद इस, इनको मैंने छान लिया था मोटी छलनी में। ऐसा इसलिए क्योंकि जो भी सीड्स इसके भुने नहीं होंगे, पफ नहीं हुए होंगे अच्छे से, तो वो सख्त होते हैं और रेसिपी में हमारे जब भी हम खाएंगे तो हमारे दांतों में लगेंगे, इसलिए इनको भूनने के बाद छानना ज़रूरी होता है। तो इस तरह से मैंने और थोड़ी थोड़ी करके हमने भूनना होता है, अधिक एक बार में डालेंगे तो वो नहीं भुनेंगे, नीचे से जल जाएंगे। और इस तरह से मैंने इसको भुना था और भूनने के बाद मैंने इसमें मिला लिया है। और मिलाने के बाद जो हमारे केले हैं उनको मैं मैश करना मैंने शुरू कर दिया है। मैश करना है अच्छे से इस तरह से। इसमें रेसिपी में पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत ही ये स्वादिष्ट बन के तैयार होती है और हेल्दी तो है ही, आप देख ही रहे हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स पड़ेंगे अभी आगे, अभी आप देखते जाइए। अच्छे से मैश करेंगे और पूरी recipe low to medium flame पर ही हम इसको बनाएंगे। अब मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। एक कप मैंने मिल्क पाउडर ले लिया है। इसको मैं अच्छे से इसमें मिलाऊंगी। ध्यान देना है कि लम्स ना बने, अच्छे से मिल जाए इवनली। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक कप मैं इसमें डाल दूँगी दूध। दूध डालने से होगा ये कि जो मिल्क पाउडर है वो अच्छे से इसमें मिल जाएगा, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बनेंगे, इस तरह से हो जाएगा। और हमारा जो राजगीरा है, जो चौलाई है, वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा दूध डालने की वजह से। और हम इसको उलट पुलट करके अच्छे से इस तरह से हम पकाएंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमने इसको पकाना है। और अब हम इसमें डाल देंगे गुड़। मैंने गुड़ पाउडर डाला है, आप नॉर्मल जो रेले वाला गुड़ होता है उसे भी डाल सकते हो, लेकिन यदि आपके गुड़ में इम्प्योरिटी है तो आप डायरेक्ट ना डालें, गुड़ का सिरप बना के छान के तब डालें। यदि गुड़ का सिरप आप बना रहे हैं तो आपको थोड़ी और अधिक देर तक पकाना इसको पड़ेगा, क्योंकि मैंने गुड़ पाउडर डाला है तो ज़्यादा देर तक नहीं पकाना पड़ेगा। और अब मैं डाल दे रही हूँ थोड़ी सी इसमें काजू। आप चाहें तो आप कुछ भी डाल सकते हो अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स को काट करके, या फिर ड्राई फ्रूट्स को स्किप भी कर सकते हो। तो इस तरह से अच्छे से हम इसको मिला लेंगे। इसको थोड़ा सा हम थिक बनाएंगे, यदि पतला बनाएंगे तो वो हमारी रेसिपी ठीक नहीं बनेगी। अभी आप देखिए मैं इसको कितना और पकाती हूँ। इसको पलट पलट के हमने इस तरह से पकाना है। अभी इस स्टेज पर हम लो रखेंगे अपनी फ्लेम को। लो फ्लेम पर हमने इस तरह से लगातार चलाते हुए इसको पकाना है, नीचे से नहीं तो जल जाएगा ये। तो इस तरह से पलट पलट के हमने पकाना है। देखिए कलर भी चेंज हो गया है, थोड़ा डार्क हो गया है। और अभी मैं पास से दिखाती हूँ, ये इसमें से जो घी है वो सेपरेट होने लगा है, आप साइड से देख रहे होंगे। तो अब हम अपनी गैस को कर देंगे बंद और इसके ठंडे होने का इंतज़ार करते हैं। ठंडे होने के बाद आप देखिएगा मैं क्या करने वाली हूँ।
इस तरह से मैंने कट लगा दिए हैं। कट इसलिए लगाए हैं क्योंकि ऐसा करने से हमारे जो मैं इसके लड्डू बना रही हूँ तो लड्डू जो है वो लगभग एक साइज़ के बनेंगे, बराबर साइज़ के बनेंगे, इसलिए मैंने इसमें कट लगा दिया था। और लड्डू बन जाए ऐसा हमने इतना इसको पकाना है, इतने थिक हो जाए कि लड्डू इसके आसानी से बन जाए। और इधर मैंने अपने एमरेंथ को जो रख लिया था थोड़ा सा बचा के, पफ्ड जो एमरेंथ है उसको मैंने बचा के रख लिया था और इसके जो इसमें इसको कोट कर लिया है लड्डू के बाहर से और एक्स्ट्रा जो सीड्स हैं उनको मैं हटा दे रही हूँ क्योंकि मेरे हाथ भी अभी स्टिकी हैं थोड़े से लड्डू बनाने की वजह से तो मेरे हाथों में भी चिपक जा रही है। इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे और इसको हम एक बार बना के पूरी navratri भर खा सकते हैं, यानी कि वन वीक तक हम इसको फ्रिज में रखें, बाहर ना रखें, फ्रिज में रख के हम एक वीक तक हम इसको खा सकते हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो रेसिपी को हमारे लाइक करिएगा और लोगों के साथ भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.